Very good morning to all of you. StudyIQ IAS Hindi पे आप सबका स्वागत है। एक बार बता दो, आवाज आ रही है मेरी आप लोगों को? बृजभूषण, सुमित, निशु, कमलेश, श्रेया, रोशनी, अंकुश, रामेश्वरी, तरुण, प्रमोद। रामेश्वरी वही वाली रामेश्वरी हो क्या, पुराने वाली कि नए वाली? एक मेरी पुरानी स्टूडेंट भी रही है रामेश्वरी, मुझे नाम याद रह जाते हैं अपने स्टूडेंट्स के, तो एक बार बताना यार, पुराने वाली हो कि नई वाली हो? हाँ, आवाज़ आ रही है, सब कुछ सही? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो आज हमारी फंडामेंटल राइट की लास्ट क्लासेस होगी। काफ़ी सारे क्वेश्चन बच गए हैं, फटाफट उन क्वेश्चंस को निपटा लेते हैं मेरे हिसाब। और आज आपको एक कंप्लीट पीडीएफ भी मिल जाएगी। मेरे हिसाब से कंसेप्चुअल क्लियरिटी हो, हो, हो रही होगी आपको इन आ, सारी क्लासेस की। एक बार ऐसा करो भाई, सेशन को शेयर कर दो। मेरे ख्याल से बच्चे सो रहे हैं या उनको आभास नहीं है कि क्लास शुरू हो चुकी है। सेशन को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हो उतना ज़्यादा शेयर कर दो, फटाफट शेयर कर दो, ठीक है। कल कुछ टेक्निकल एरर था, इसलिए आपकी जो मॉर्निंग वाली क्लास थी वो नहीं हो पाई थी। दिन तक आते आते वो टेक्निकल एरर ठीक हो गया था, तो इसलिए जो दिन में मेरी पेड क्लास होती है वो हुई थी, ठीक है। तो चलो शुरू कर लेते हैं फटाफट। हम्म यहाँ कुछ कुछ क्वेश्चन हमारे बच गए हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन बचा है हमारा, ये वाला तो हो गया था, किसको सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के तौर पे मान्यता दी है। फटाफट क्वेश्चन कीजिए। किसी को राष्ट्रगीत गाने के लिए, यानी जो हमारा राष्ट्रगीत है उसे गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। क्यों बाध्य नहीं किया जा सकता? क्योंकि इससे वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होगा। यानी आर्टिकल 19 के तहत भी आप किसी को बाध्य नहीं कर सकते। इससे अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होगा। और राष्ट्रगीत गाने के लिए किसी को बाध्य करने के लिए कोई विधिक उपबंध नहीं है, यानी कोई विधि नहीं है ऐसी जो राष्ट्रगीत गाने को कंपलसरी करती हो। फटाफट आंसर बताइए क्या सही होंगे? एक दो तीन, तीनों सही होंगे, एक दो, अच्छा ऑप्शंस नहीं दिख रहे होंगे ना आपको, ये होगा भी नहीं क्योंकि पीडीएफ में नहीं खुला हुआ है। वैसे बिल्कुल सिंपल सा आंसर है, क्या हो जाएगा इसका आंसर फटाफट बता दो भाई।
ऑल राइट है ना, सारे के सारे सही हैं? किसी को कोई शक इसमें? बता देती हूँ, एक्सप्लेन कर देती हूँ। ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 19 के तहत जो वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है उसके तहत भी आप किसी को बाध्य नहीं कर सकते कि आपको इतना ही यही बोलना है। जैसे आपने आर्टिकल 19 की जब एक्सप्लेनेशन देखी होंगी तो आर्टिकल 19 में मौन रहने का अधिकार भी शामिल है कि यदि आप बोलना नहीं चाहते तो मौन रहने का अधिकार भी आपके वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में ही अंतर्निहित होगा, ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही राष्ट्रगीत को धर्म की स्वतंत्रता से भी जोड़ा गया है, यानी ऐसी कोई भी विषय वस्तु जिसको करने से आपकी धर्म की स्वतंत्रता बाधित होती है तो उसको करने की कोई आवश्यकता नहीं है। और तीसरी बात भी बिल्कुल सही है, क्योंकि राष्ट्रगीत गाने को कंपलसरी बनाने के लिए कोई विधिक प्रोविजन नहीं है। या तो भाई कोई विधि हो कि भाई इस विधि के तहत राष्ट्रगीत गाना देश के प्रत्येक व्यक्ति के लिए कंपलसरी है, ऐसा कोई विधिक प्रोविजन भी नहीं दिया गया है हमारे कहीं पे भी, ना संविधान में ना कहीं विधियों में। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिक को प्राप्त नहीं है? विधि के समक्ष समानता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। बता दीजिए इन चार फंडामेंटल राइट्स में से कौन सा फंडामेंटल राइट ऐसा है जो विदेशी नागरिक को प्राप्त नहीं है? आंसर क्या होगा? A B C D. Answer क्यों नहीं आ रहे भाई, इतना इजी क्वेश्चन है। एक मिनट बताइए आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, ध्यान रखिएगा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। इनको एक बार तोड़ो, विधि के समक्ष समानता और समान संरक्षण कहाँ है? आर्टिकल 14 में है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता 19 में है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता आर्टिकल 21 में है, शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 और 24 में है। और हमें यह पता है कि विदेशी नागरिकों को कौन कौन से फंडामेंटल राइट प्राप्त नहीं होते, केवल नागरिकों को कौन कौन से फंडामेंटल राइट प्राप्त होते हैं, तो 15, 16, 19, 29, यानी ये जो 19 है ना, ये जो 19 है ये केवल नागरिकों को प्राप्त होगा, विदेशियों को प्राप्त नहीं होगा। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, निम्नलिखित में से भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद, ये सब कर लोगे, कानून के समक्ष समानता से रिलेटेड कौन सा है तो सबको पता होना चाहिए। आर्टिकल 14 कानून के समक्ष समानता और कानून के समक्ष समान संरक्षण की बात करता है, और ये आर्टिकल 14 सभी को प्राप्त होता है, केवल भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त नहीं होता है। ये बताइए भाई, निम्नांकित अधिकारों में से कौन से अधिकार भारत में सभी व्यक्तियों को उपलब्ध नहीं है? अब लैंग्वेज आपको अपने आप तोड़नी है। कौन से सभी व्यक्तियों को उपलब्ध नहीं है? विधि के समक्ष समानता, भेदभाव के विरुद्ध अधिकार, देश भर में भ्रमण करने की स्वतंत्रता, चुनाव लड़ने का अधिकार। बताइए कौन से ऐसे अधिकार हैं जो सबको उपलब्ध नहीं है? एक तीन चार, एक दो तीन, एक दो चार, दो तीन चार, A B C D, answer बताइए फटाफट। वेरी गुड मॉर्निंग भाई, वेरी गुड मॉर्निंग। आंसर बताओ फटाफट, क्या आंसर होगा इसका? गलत नहीं होना चाहिए भाई, सीधा सा है। अच्छा, यहाँ पे कई बच्चे ना ये कंफ्यूज हो जाएंगे, मैम हमने तो चुनाव लड़ने का अधिकार पढ़ा ही नहीं, फंडामेंटल राइट में तो चुनाव लड़ने का अधिकार है ही नहीं। भाई क्या हो गया, फंडामेंटल राइट के अलावा भी तो बहुत सारे अधिकार है ना, ध्यान रखिएगा, जिनमें एक चुनाव लड़ने का भी अधिकार है। तो ऐसे में हम किसी विदेशी व्यक्ति को चुनाव लड़ने का अधिकार थोड़ी ना दे देंगे। कोई अमेरिका से टूरिस्ट आया है, देश में लोकसभा के इलेक्शन हो रहे हैं, वो कहे चलो चलो भाई मैं भी पार्टिसिपेशन करता हूँ, है ना, ये कोई मजाक थोड़ी ना है देश का चुनाव। तो देश के चुनाव में केवल देश के नागरिकों को ही पार्टिसिपेट करने का अधिकार होगा ना, विदेशी नागरिकों को तो नहीं होगा, इसमें सोचना ही नहीं है, ध्यान रखिएगा। बाकी ये चौदह है, ये भेदभाव के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल पंद्रह है। देश भर में भ्रमण की स्वतंत्रता किसमें आ जाएगा, उन्नीस एक डी में आ जाएगा। चुनाव लड़ने का अधिकार तो फिर ये अपना पॉलिटिकल राइट हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा, दो तीन चार सही होंगे, है ना, क्योंकि ये तो सभी को प्राप्त होगा। ये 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 तीन अधिकार केवल नागरिकों को प्राप्त होंगे, सभी व्यक्तियों को प्राप्त नहीं होंगे। ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, डी सही था सबका। भारतीय संविधान द्वारा जो आ, कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है, बताओ कौन सा ऐसा अधिकार है जो गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, देश के किसी भाग में घूमने बसने का अधिकार, संपत्ति अर्जित करने का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार या संवैधानिक निराकरण का अधिकार, आर्टिकल बत्तीस। बताओ क्या होगा आंसर? वेरी गुड देव, और कोई बच्चा? जल्दी जल्दी काहे नहीं चल रहा है, या तो आप जल्दी जल्दी आंसर नहीं भेज रहे हो, फटाफट आंसर भेजा करो। अंजलि, कमलेश, दिव्या, अनुज, संजना, देव, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। इब्रार, आंसर क्या हो जाएगा इसका? नईम, लक्की, बहुत बढ़िया यार। आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 में है ना संवैधानिक उपचारों का अधिकार। हमें बस इतना कंसेप्ट, देखो वहां पे बैठ के ये दिमाग नहीं लगाना हमको एग्जाम को। देखो कुछ चीजें याद करने की होती हैं, कुछ चीजें हमने समझ समझ के पढ़ी हैं।
अब आप वहां पे बैठ के सोचो ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार तो केवल भारतीयों को मिलना चाहिए, विदेशियों को क्यों मिलेगा? इतना दिमाग लगाना ही नहीं है। पांच अधिकार आपको बता दिए गए हैं, वो केवल भारतीय नागरिकों को होते हैं, बाकी सबको प्राप्त होते हैं। तो आर्टिकल 32 भी सबको प्राप्त होगा, केवल नागरिकों को प्राप्त नहीं होगा। लेकिन ये आर्टिकल 19 हो या आर्टिकल 19 एक डीई हो या संपत्ति का अधिकार अर्जित करने का अधिकार हो, है ना, भले ही संपत्ति का अधिकार वर्तमान में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल राइट है, फंडामेंटल राइट नहीं है राइट टू प्रॉपर्टी, लेकिन फिर भी भारत में संपत्ति अर्जित करने का अधिकार किसको होगा? भारतीय नागरिकों को होगा। विदेशियों को भी होता है, लेकिन उसके ऊपर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, फ्रीली तो नहीं अर्जित कर सकते, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद, सोशलिज्म शब्द को निम्नलिखित, ये आईएएस का क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस अनुच्छेद के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन को मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त है? यानी जब हम समाजवाद के तहत हम देखें कि भाई समान, बेसिकली यहाँ पे इतना उलझना नहीं है, यहाँ पे ये बोला गया है कि भाई समान कार्य के लिए जो समान वेतन की संकल्पना है, जो समान वेतन की संकल्पना है, ये कौन कौन से फंडामेंटल राइट से हमें देखने को मिलेगी? आर्टिकल 14, 14 15, 14 15 16, 14 तथा 16, बताइए फटाफट। अच्छा, इसका डी ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा आपको, डी ऑप्शन है इसका 14 तथा 16, ध्यान रखिएगा। अच्छा, पहले मेरे को ये बताओ, क्या आई थिंक 2021-22 में 21 में क्वेश्चन पूछा है, क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे साफ तौर पे लिखा है कि महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन मिलेगा? बताओ, लिखा है? कहां पे लिखा है? आर्टिकल 39 बी डी, आर्टिकल 39 डी में साफ तौर पे लिखा है। यानी जब हम डीपीएसपी का आर्टिकल 39 डी देखते हैं, उसमें बिल्कुल साफ साफ लिखा है कि स्त्री और पुरुष को समान कार्य के लिए समान वेतन मिलेगा। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है समाजवाद से जब हम जोड़ के देखें तो कौन से आर्टिकल सपोर्ट करेंगे इसको, तो भाई एक तो आर्टिकल 14 सीधा सीधा सपोर्ट करेगा, विधि के समक्ष समानता, यानी प्रत्येक व्यक्ति विधि के समक्ष समान होगा। और साथ ही आर्टिकल 15 को भी हम एड ऑन तो कर ही सकते हैं कि भाई राज्य जाति धर्म लिंग जन्म स्थान के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा। हालांकि ये भेदभाव का अधिकार वेतन से डायरेक्टली नहीं भी जुड़ता है। और आर्टिकल 16 तो बिल्कुल जुड़ेगा, अवसर की समानता होगी, किसको? पुरुष को, महिला को, यानी और और भी किसी भी आधार पे अवसर की समानता में भी विभेद नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा, कहीं ना कहीं आंसर इसका हो जाएगा 14 16 तो कंफर्म होंगे। और एक्सप्लेनेशन इसकी एक बार देखनी पड़ेगी कि सर्वोच्च न्यायालय ने आर्टिकल 15 को शामिल किया है कि नहीं है, किया है। लेकिन आर्टिकल 15 भी शामिल हो ही जाना चाहिए हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कि आर्टिकल 15 भी क्या कह रहा है, राज्य जाति, धर्म, लिंग, लिंग यानी महिला और पुरुष के आधार पे किसी भी प्रकार का विभेद नहीं करे। तो भाई वेतन देने में भी विभेद नहीं करना चाहिए राज्य को। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, हमारे अकॉर्डिंग आंसर इसका सी होना चाहिए, क्योंकि आर्टिकल 15 भी लिंग के आधार पर विभेद को नकारता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये बताइए किस अनुच्छेद के अनुसार ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास यानी जो अन्य पिछड़ा वर्ग है उसको आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं? तेरह दो तथा चौदह, चौदह तथा पंद्रह, पंद्रह चार, सोलह चार, सत्रह तथा अठारह। ऑप्शंस बहुत ही इजी हैं तो आप कर लोगे, लेकिन आपको सामान्य तौर पे पता भी होना चाहिए कि किस अनुच्छेद के तहत ओबीसी के आरक्षण का प्रोविजन किया गया है। अनिवेश, इसको जूम करने की कहां से जरूरत पड़ गई बेटा, ये तो खूब अपने आप ही जूम है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया भाई। अनुज, प्रमोद, अंजलि, बृजभूषण, देव, पूजा, तरन्नुम, सॉरी तरुण, ऑफिशियल यूट्यूबर, अच्छा बच्चा, बहुत ही बढ़िया। आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह चार और सोलह चार। पंद्रह चार क्या कहता है, देखो पंद्रह एक और पंद्रह दो आपको पता है, राज्य विभेद नहीं करेगा पांच आधारों पे, नागरिक नागरिक के साथ विभेद नहीं करेंगे पांच आधारों पे। पंद्रह तीन कह देता है कि भाई राज्य महिला और बच्चों के लिए कुछ विशेष प्रोविजन कर सकता है, यानी पंद्रह एक और दो के अपवाद शुरू हो जाते हैं पंद्रह तीन से लेके पंद्रह छह तक। पंद्रह चार साफ तौर पे कहता है कि राज्य सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के कल्याण के लिए, उत्थान के लिए विशेष प्रयास कर सकता है, और ऐसे विशेष प्रयास आर्टिकल पंद्रह एक का उल्लंघन नहीं होंगे, है ना। तो सीधी सी बात है, आर्टिकल पंद्रह चार के तहत राज्य सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के कल्याण का काम कर सकता है। और सोलह चार, सोलह चार तो आरक्षण का प्रोविजन ही कर देता है। सोलह चार क्या कह रहा है कि भाई जो अन्य पिछड़े वर्ग हैं उनके लिए राज्य आरक्षण का प्रावधान कर सकता है। तो सोलह चार तो डायरेक्टली आरक्षण से संबंधित है, ठीक है। तो आर्टिकल पंद्रह चार और आर्टिकल सोलह चार आंसर हो जाएगा इसका। भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता देता है? बताओ, लोक नियोजन यानी सरकारी नौकरियों में अवसर की समानता की बात कौन सा आर्टिकल करता है? पंद्रह, सोलह एक, सोलह दो, सोलह तीन, सोलह तीन, चार पांच। बता दीजिए फटाफट।
बताइए आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया। अच्छा मैं सामने आ गई, अब अब ठीक है, मैं साइड ही रहूं तो ठीक है <laughs> लेकिन फिर पीछे से आपको भूत जैसी आवाज आती रहेगी। बहुत ही बढ़िया, याद रखिएगा सोलह एक और सोलह दो क्या कहते हैं? सोलह एक लोक नियोजन के विषय में, ये लोक नियोजन के विषय में राज्य जाति, धर्म, लिंग, क्षेत्र, जन्म स्थान इत्यादि के आधार पर किसी भी प्रकार का विभेद नहीं करेगा। और सोलह दो सात से ही साथ ही जुड़ जाता है, यानी लोक नियोजन के विषय में सबको अवसर की समानता होगी, ये सोलह एक कहता है। और विभेद किसी भी आधार पर नहीं होगा, सोलह दो कहता है। यानी सोलह एक और सोलह दो को जब हम जोड़ के पढ़ते हैं तो सीधा सा उसका अर्थ निकल जाता है लोक नियोजन के विषय में, यानी जो सरकारी नौकरियों का नियोजन होगा उसमें किसी भी प्रकार का विभेद किसी के साथ नहीं किया जाएगा। आंसर इसका हो जाएगा बी। भारतीय संविधान मान्यता देता है केवल धार्मिक अल्पसंख्यकों को, केवल भाषाई अल्पसंख्यकों को, धार्मिक भाषाई अल्पसंख्यकों को, भाषाई धार्मिक निर्जातीय अल्पसंख्यकों को। आईएएस उन्नीस सौ निन्यानवे का क्वेश्चन मैं कई बार बता चुकी हूँ, यहाँ से आप सबको पता होगा कितने प्रकार के अल्पसंख्यकों की पहचान हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में की गई है। आर्टिकल जब उनतीस तीस, विशेष तौर पे तीस को आप देखते हो तो कितने प्रकार के अल्पसंख्यकों की बात है? आंसर क्या होगा? हाँ बहुत बढ़िया, अंजलि, संजना, UPSC, बबलेश, पूजा देवी डी काहे कर दिया बच्चे, ममता, अच्छा बच्चा, इब्रार, कोठारी, तरुण, शिवा, प्रमोद, बहुत ही बढ़िया, लकी, नईम, शैलेश, शिवा, बहुत बढ़िया। केवल धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों की बात है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, निर्जातीय अल्पसंख्यक, बाकी किसी भी प्रकार के अल्पसंख्यक का कोई प्रोविजन नहीं है, केवल भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों के संरक्षण की बात है, ध्यान रखिएगा। और आर्टिकल उनतीस तीस में, अच्छा मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछती हूँ, आर्टिकल उनतीस तीस में अल्पसंख्यकों के संरक्षण के प्रावधान किए गए हैं, साथ ही अल्पसंख्यकों को परिभाषित भी किया गया है। ये बताओ, ये जो स्टेटमेंट बो, मैंने बोला, ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? साथ ही अल्पसंख्यकों को परिभाषित भी किया गया है, आंसर क्या होगा? उनतीस तीस में अल्पसंख्यकों के शिक्षा और संस्कृति संबंधी अधिकारों का जिक्र है, साथ ही अल्पसंख्यकों को परिभाषित भी किया गया है, ये सही होगा कि गलत होगा? बृजभूषण, अच्छा पिछला क्वेश्चन चल रहा है, गलत होगा भाई, बिल्कुल गलत होगा, कतई सही नहीं होगा। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे भी अल्पसंख्यकों को परिभाषित नहीं किया गया है, कहीं पे भी अस्पृश्यता, आर्टिकल सत्रह में अस्पृश्यता के अंत की बात है ना, तो अस्पृश्यता को परिभाषित नहीं किया गया है, है ना, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक बात है। छह वर्ष से चौदह वर्ष तक के आयु के बीच सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार क्या है? वर्तमान में क्या है? राइट टू एजुकेशन क्या है? डीपीएसपी है, मूल अधिकार है, सांविधिक अधिकार है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगी कि पहले क्या था अब क्या है, ता, ताकि आप लोगों का एक क्विक रिवीजन हो जाए। इसका आंसर सबको पता होना चाहिए, आर्टिकल तक याद होना चाहिए आप लोगों को। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल है इक्कीस ए। छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा इस 21 ए को अलग से एक फंडामेंटल राइट बना दिया और इस 21 ए के तहत राइट टू एजुकेशन, ठीक है, आरटीई की व्यवस्था कर दी। यानी वर्तमान में जो शिक्षा का अधिकार है वो क्या है? एक फंडामेंटल राइट है। लेकिन इससे पहले शिक्षा का अधिकार क्या था? इससे पहले शिक्षा का अधिकार था डीपीएसपी, राज्य का नीति निदेशक तत्व। और आर्टिकल 45, जब आप राज्य के नीति निदेशक तत्वों का आर्टिकल 45, हाँ आर्टिकल 45 देखते हो तो आर्टिकल 45 में साफ तौर पे था, लिखा था कि राज्य 6 वर्ष से 14 वर्ष तक के बच्चों की शिक्षा को देखने का काम करेगा। लेकिन 6 से 14 वर्ष के बच्चे यानी प्राथमिक शिक्षा चली गई फंडामेंटल राइट्स में, तो अब यहाँ पे कुछ संशोधन होना था, यानी आर्टिकल 45 में अब 0 से 6 वर्ष यानी जो प्रारंभिक शैशवावस्था होती है उसकी देखभाल का दायित्व राज्य को दिया गया है। बात समझ में आई? दोनों जगह तो फिर हम प्राथमिक शिक्षा की बात कर ही नहीं सकते थे क्योंकि फंडामेंटल राइट बन गया तो फिर डीपीएसपी में रखने का क्या मतलब था। बात समझ में आई? तो ये जो छियासीवां संविधान संशोधन है ना हमारा, ये काफी महत्वपूर्ण है। इस छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा तीन जगह चेंजेस हुए, सुन लो एक बार क्या हुआ। एक तो आर्ट एक तो फंडामेंटल राइट में परिवर्तन हुआ और आर्टिकल 21 ए जुड़ गया और 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों की प्राथमिक शिक्षा का प्रावधान किया गया। एक प्रोविजन हुआ डीपीएसपी में, राज्य के नीति निदेशक तत्वों में, आर्टिकल 45 की लैंग्वेज चेंज हुई और 0 से 6 वर्ष तक के प्रारंभिक शैशवावस्था की देखभाल का दायित्व राज्य को सौंपा गया। और एक चेंज हुआ फंडामेंटल ड्यूटी में, मौलिक कर्तव्यों में। क्या हुआ? इसी छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया। ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी क्या है? प्रत्येक माता पिता या अभिभावक का ये दायित्व होगा कि वो अपने छह वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों की या फिर वो अपने बच्चों की प्राथमिक शिक्षा का प्रावधान करे। ठीक है, ध्यान। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया। ये तो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, मैं आपको बता देती हूँ। एक अप्रैल 2010 से ये जो शिक्षा का अधिकार था इसे व्यवहारिक बनाने का प्रयास किया गया और वर्तमान में 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार एक फंडामेंटल राइट है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है?
मतलब कौन सा मानव अधिकार ऐसा है जो फंडामेंटल राइट भी है? सूचना का अधिकार, काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, मकान का अधिकार। तो यहाँ पे दो ऐसे अधिकार मुझे दिख रहे हैं जो फंडामेंटल राइट्स हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन में मान लो फंस गए आप तो क्या करोगे? मतलब ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना आपको, राइट टू इंफॉर्मेशन भी दे दे, राइट टू वर्क भी दे दे, शिक्षा का अधिकार भी दे दे, मकान का अधिकार भी दे दे। और इन चार ऑप्शंस में से दो ऑप्शन ऐसे हैं जो अपने आप में फंडामेंटल राइट का पार्ट हैं, लेकिन हम आंसर किसको करेंगे? वेरी गुड पीयूष, हम आंसर सी को करेंगे, क्योंकि सी तो डायरेक्टली पार्ट हो गया ना। अब सी तो 21 ए के तहत डायरेक्टली जुड़ गया, हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है आर्टिकल 21 ए मतलब राइट टू एजुकेशन। ध्यान रखिएगा, राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार, इसको भी न्यायालयों ने अपनी अलग अलग व्याख्याओं के तहत आर्टिकल 19 एक ए वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जैसे अब आप कहोगे मैम ये कैसे, ध्यान रखिएगा जिस तरीके से प्रेस की स्वतंत्रता डायरेक्टली 19 में नहीं लिखी, लेकिन फिर भी हमने या हमारी न्यायपालिका ने 19 एक ए के तहत प्रेस की स्वतंत्रता को भी शामिल किया है, मौन रहने की स्वतंत्रता को भी शामिल किया है, इसी तरीके से राइट टू इंफॉर्मेशन यानी सूचना के अधिकार को भी उन्नीस एक ए के तहत शामिल किया गया है। यानी वर्तमान में जो राइट टू इंफॉर्मेशन है ना, ये ये बेसिकली विधिक अधिकार तो है, क्योंकि एक विधि द्वारा जोड़ा ना, 2005 में एक्ट लाए, तो विधिक अधिकार तो है, लेकिन एज वेल एज एक फंडामेंटल राइट भी है उन्नीस एक ए के तहत, ठीक है, उन्नीस एक ए के तहत, ठीक है, ध्यान रखिएगा। लेकिन आंसर इसमें हम सी ही करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि शिक्षा का अधिकार तो स्पष्ट तौर पे लिखित है। अगर ऐसा दो ऑप्शन आ जाए तो बताइए, राज्य 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा, ठीक है। एक प्रजातांत्रिक समाज में शिक्षा का अधिकार मानवाधिकार के विकास के अधिकार की व्याख्या के लिए अपरिहार्य है, जरूरी है, क्योंकि वो की लगा के देखो क्या व्याख्या हो रही है। ए सही है, आर गलत है, ए जो भी है ये सही है, दोनों सही हैं, स्पष्टीकरण नहीं है। अच्छा, डी ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा, डी ऑप्शन है, दोनों सही हैं और स्पष्टीकरण भी है। आंसर बता दो क्या होगा। अच्छा बेटा सी, गजब बृजभूषण महोदय, कोई इनमें डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं दिख रहा आप लोगों को? क्या आर ए की व्याख्या नहीं कर रहा? बबलेश अलग ही दुनिया में चल रहे हैं, देव भी अलग दुनिया में चल रहे हैं। ए मतलब ए सही है, आर गलत है। आर गलत है क्या भाई? इस तरीके के क्वेश्चन पिछले साल UPSC में भतेरे बहुत सारे पूछे गए हैं, तो ऐसा ब्लंडर मत करके आओ।
बिल्कुल सीधा सीधा सा कोरिलेशन हमको दिख रहा है भाई। ए कह रहा है छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा राज्य प्रदान करेगा। क्यों राज्य प्रदान करेगा? क्योंकि एक प्रजातांत्रिक समाज में शिक्षा का अधिकार मानव के विकास के लिए जरूरी है। तो क्योंकि यदि लगाओगे तो दोनों के बीच में कोरिलेशन दिखा, दोनों एक दूसरे की व्याख्या कर रहे हैं ना, ठीक है, तो आंसर इसका डी हो जाएगा। दोनों सही हैं और व्याख्या भी हो रही है। निम्नांकित में से कौन सा अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता? कौन सा ऐसा फंडामेंटल राइट है जो राष्ट्रीय आपातकाल 352 में भी निलंबित नहीं किया जा सकता? किसी देश देश के किसी भाग में निवास या बसने की स्वतंत्रता, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार, भारत के संपूर्ण क्षेत्र में भ्रमण की स्वतंत्रता, वृत्ति या उपजीविका की स्वतंत्रता। कौन सा ऐसा फंडामेंटल राइट है? यार मैं मैं फोन में ही देख रही हूँ। अच्छा एक बार मुझे दूसरे बच्चे बताओ। अनिवेश बोल रहे हैं मैम जूम कर दो, दिखाई नहीं दे रहा। यार जूम इस इससे बड़ा कर, अब इससे जूम में क्या करूंगी भाई, मेरा तकनीक में हाथ थोड़ा तंग है, आप लोगों को पता है, काहे पर जूम वूम नहीं कर सकता। आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, ध्यान रखिएगा, दो ऐसे फंडामेंटल राइट हैं जो कभी निलंबित नहीं होंगे। एक तो अपराधों की दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन का अधिकार। तो आर्टिकल 20, 21 दो ऐसे अधिकार हैं जो कभी भी निलंबित नहीं होंगे। बाकी सारे फंडामेंटल राइट निलंबित होते हैं। मैंने आपको एक दिन और बताया था, फिर से सुन लो, आप पढ़ोगे आगे। एक है 358, एक है 359। 358 के तहत आर्टिकल 19 निलंबित होगा, है ना। जैसे ही आ, आ, क्या नाम है इसका, राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा, आर्टिकल 19 चला जाएगा, जैसे ही हटेगा वैसे ही आ जाएगा, यानी अपने आप निलंबित हो जाएगा, राष्ट्रपति की किसी विशेष आदेश की जरूरत नहीं होगी। और 359 के तहत बाकी के जो भी फंडामेंटल राइट है वो निलंबित होंगे, आर्टिकल 19 को छोड़ के, क्योंकि आर्टिकल 19 निलंबित हो गया, और 20 21 को छोड़ के, क्योंकि 20 21 कभी निलंबित होते नहीं है। ये ध्यान रखिएगा, अगर कभी क्वेश्चन बना इस बार या आने वाले एक दो वर्षों में, इन 358 और 359 के डीप कंसेप्ट पे बन सकता है, ध्यान रखिएगा। क्या पिछली बार मैं जब पेड क्लास में पढ़ा रही थी तो मैंने कहा था राष्ट्रपति कि इन बातों से क्वेश्चन बन सकता है। आप वो पेड क्लास मेरे ख्याल से नहीं, वो यूट्यूब पे नहीं पड़ी है, मेरे StudyIQ के ऐप पे, जिस अगर कोई फर्स्ट बैच का कोई बच्चा है तो मुझे बताए, जिसमें मैंने राष्ट्रपति पढ़ाया था। इस बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है ना वो वाला कि यदि राष्ट्रपति के चुनाव को अवैध घोषित कर दिया जाता है तो राष्ट्रपति का चुनाव अवैध नहीं होगा, क्योंकि कुछ ऐसे कंसेप्ट्स हैं जो अनछुए हैं, वहां तक अभी UPSC ने नहीं टच किया है। क्योंकि ये हमको कैसे पता, हमने 20 सालों के क्वेश्चन देखे हैं ना भाई, UPSC, सीडीएस, सीएपीएफ, हर किसी के देखे हैं, वहां से क्वेश्चन नहीं बना था, इस बार बना। 358, 359 के डिटेल पे क्वेश्चन जिस दिन बनेगा ठीक ठाक क्वेश्चन बनेगा, मतलब टफ क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता? ध्यान रखिएगा आर्टिकल 25 के तहत हिंदू शब्द को परिभाषित किया गया है, मतलब परिभाषित नहीं, हिंदू शब्द को बेसिकली वो किया गया है कि भाई कई अन्य पंथों को हिंदुइज्म में शामिल किया गया है। किसको, कौन हिंदुओं में शामिल नहीं है? बौद्ध, जैन, सिख, पारसी। आंसर सबको पता ही होगा, बताइए। अच्छा, कम करने के लिए बोले हो <laughs> ठीक है ठीक है, नहीं मैं भी कहूँ यार ऐसा कैसे हो सकता, आंखें नहीं। बहुत बढ़िया, आंसर क्या हो जाएगा? पारसी। पारसी हिंदू सी बात है, बौद्ध, जैन और सिख, इन तीनों को हिंदू धर्म में ही शामिल किया गया है। आप जब आर्टिकल, पारसी हिंदुइज्म में शामिल थोड़ी ना है, पारसी तो अपना एक अलग रिलीजन हो, ठीक है। बौद्ध, जैन और सिखों को हिंदू के तहत, हिंदू शब्द के तहत ही परिभाषित, ठीक है। दोस्तों मैं बता दूं आपको 23 अक्टूबर से नया बैच शुरू हो रहा है। अभी भाई बचे हुए हैं क्वेश्चन, ध्यान रखना, भागना मत। 23 अक्टूबर से नया बैच शुरू हो रहा है StudyIQ IAS Hindi के प्लेटफॉर्म पे। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां पे जाके एडमिशन ले सकते हैं। यदि एक व्यवस्थित तरीके से पढ़ना है, 13 से 14 महीने में पूरे सिलेबस को कंप्लीट करना है, आंसर राइटिंग करनी है, टेस्ट सीरीज लगानी है, यानी एकदम डेडिकेटेड हो गए 13 से 14 महीने पढ़ाई करनी है, क्योंकि वहाँ डेली 3 घंटे की क्लास होगी, डेली आंसर राइटिंग होगी, वीकली टेस्ट टेस्ट होंगे, यानी इतना व्यस्त रहने के लिए तैयार हो और बेहतर प्रिपरेशन करने के लिए तैयार हो तो आप निश्चित तौर पे इस बैच से जुड़े। 3 प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम। तो ध्यान रखिएगा जो ये 24,000 है, ये लगभग 26,999 यानी 27, ये लगभग 30,000 का है। जो प्लेटिनम सब्सक्रिप्शन है वो 42 मंथ्स का है। तो जो 25-26 में देने वाले बच्चे हैं, अटैम्प्ट देने वाले बच्चे, वो इस सब्सक्रिप्शन से जुड़ सकते हैं। यदि एडमिशन लेना है तो कोड यूज़ करना है एडमिशन लेने के लिए, L D live, L D L I V E, ये मेरा कोड है। इस कोड के साथ आपको ये स्पेशल डिस्काउंट मिल जाएगा।
तेईस अक्टूबर से क्लासेस शुरू होने वाली हैं, तो अगर एडमिशन लेना है फटाफट जाके ले लीजिए, ठीक है। फटाफट आंसर कीजिए भाई। भारत के किसी धार्मिक संप्रदाय, अच्छा ये आईएएस 2011 का क्वेश्चन है, देखो कितना इजी क्वेश्चन बना हुआ है। भारत के किसी धार्मिक संप्रदाय या समुदाय को यदि राष्ट्रीय स्तर पर अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा मिल जाए, यानी यदि वो नेशनल लेवल पे अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा उसको प्राप्त है, तो किन कौन कौन से लाभ उसको प्राप्त होंगे? वह संप्रदाय समुदाय विशेष शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और उनका संचालन कर सकता है। वो अल्पसंख्यक समुदाय शिक्षण संस्थान स्थापना और उनका रखरखाव कर सकता है। भारत के राष्ट्रपति इस समुदाय के एक प्रतिनिधि को लोकसभा में मनोनीत कर देते हैं, एक प्रतिनिधि लोकसभा में पहुंच जाएगा अल्पसंख्यक वर्ग का। यह संप्रदाय समुदाय प्रधानमंत्री के पंद्रह सूत्री कार्यक्रम से लाभ प्राप्त कर सकता है। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? केवल एक, दो, तीन, एक, तीन, एक, दो, तीन। बताइए फटाफट आंसर क्या हो जाएगा। इजी क्वेश्चन है, कोई कठिनाई होनी नहीं चाहिए इस तरीके के क्वेश्चन में। भाई सीधी सी बात है, इसको तो सबसे पहले कट करो। लोकसभा में एंग्लो इंडियंस के मनोनयन का प्रावधान हुआ करता था, आज तो वो भी नहीं है, है ना? क्यों? 104वें संविधान संशोधन के द्वारा जो दो एंग्लो इंडियन मनोनीत करके राष्ट्रपति भेजते थे लोकसभा में, उस प्रावधान को खत्म कर दिया। तो अल्पसंख्यकों का तो कोई प्रावधान ही नहीं बनता है ना, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं है। पहली बात तो ये बिल्कुल फर्जी ऑप्शन है। एक बिल्कुल सही है, क्योंकि जो भी अल्पसंख्यक वर्ग होंगे उनको अपनी शिक्षण संस्थानों की स्थापना और उनके प्रशासन का अधिकार है आर्टिकल 30 के तहत। और ये जो तीन है ये भी सही है, क्योंकि जो प्रधानमंत्री का जो पंद्रह सूत्री कार्यक्रम है ये बेसिकली अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए है। तो भाई जब पंद्रह सूत्री कार्यक्रम अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए है तो अल्पसंख्यकों को लाभ तो मिल ही जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है लकी, पंद्रह सूत्री कार्यक्रम 2006 का है। मैम आईएएस का क्वेश्चन है। <laughs> रंजन रंजन का दिमाग देख लो, कह रहा है मैम आईएएस का क्वेश्चन है, बताया करो। क्यों नहीं बताएं? सोचो क्या कहा होगा इसने। मैम क्वेश्चन गलत हो जाता। कि डर खत्म, यही यही जो भय है ना, जिस दिन इस डर से बाहर निकल जाओगे उस दिन दुनिया जीत लो। अपने व्यक्तिगत एक्सपीरियंस के आधार पे बता रही हूँ, हमारी हमारा जो ये डर होता है ना एग्जाम हॉल वाले दिन की, जैसे ही पैर अंदर रखते हैं, जब जहाँ पे हमें बैठना होता है सेंटर में, तब जो भी हमारा सेंटर पड़ता है परीक्षा हॉल में, परीक्षा केंद्र में, वैसे ही दिमाग सुन हो जाता है, हाथ पैर कांपते हैं, रिश्तेदारों का चेहरा याद आने लगता है ना, कौन क्या कहेगा।
कौन जले पे नमक छिड़केगा या इस बार हम छिड़कने नहीं देंगे। उसी भय में, उसी डर में दिमाग खराब हो जाता है। आते आते क्वेश्चन जिन बच्चों ने अटेम्प्ट दिया होगा ना, जिन वॉइस कट हो रही है क्या? Hello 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 hello, भाई आवाज आवाज कट हो रही है क्या? मुझे एक बार बता दो, कोई बताएगा क्यों कट हो रही है भाई? ये तो चेक करवाना पड़ेगा समटाइम्स। ओके क्लियर है, क्लियर है भाई? अभी कोई ऑप्शन नहीं है, 20 मिनट झेल लो, कोई कटिंग नहीं हो रही। नाउ क्लियर, बीच में हो गया होगा, कोई बात नहीं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। मेरे कहने का यही अभिप्राय था, डरना छोड़ दो, वो ऐड याद कर लिया करो, डर के आगे जीत है। डरना नहीं है भाई, डर से आगे निकलो। ये बताओ, किसी अपराध के अभियुक्त को, किसी भी अपराध के अभियुक्त को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, किस अनुच्छेद में ये प्रावधान है? बीस तीन में, बाईस में, इक्कीस में, चौहत्तर में। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बता दो। अच्छा, जब मैं स्लो बोलती हूँ तो वॉइस नहीं आती, ओके हम चिल्ला के बोलेंगे भाई, मतलब जोर से बोलेंगे। <clears throat> आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, अपराधों के दोष सिद्धि संबंध में संरक्षण आर्टिकल 20 में दिया गया है। और ये जो आर्टिकल 20 है ये सभी नागरिकों को प्राप्त होगा, है ना। आर्टिकल पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, हाँ आर्टिकल 20 सभी नागरिकों को प्राप्त होगा। और तीन अधिकार हैं इसमें, एक तो पूर्व लक्ष्य विधि प्रभावी है ना, इसको एक्सप्लेन करेंगे कभी फंडामेंटल राइट में। और बीस दो कहता है दोहरे दंड का निषेध, एक अपराध के लिए दो बार दंड नहीं दिया जाएगा। और बीस तीन साफ तौर पे क्या कहता है, स्वयं के विरुद्ध गवाही से छूट, किसी भी व्यक्ति को बाध्य नहीं किया जाएगा अपने विरुद्ध गवाही देने से। आर्टिकल बीस तीन कहता है साफ साफ, ठीक है। फटाफट बताओ भाई, आज खत्म करना है ये। संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड और स्व अभिशासन से संरक्षण प्रदान करता है? कौन सा अनुच्छेद दोहरे दंड के निषेध और स्वयं के विरुद्ध गवाही से छूट, मतलब स्वयं के विरुद्ध गवाही से क्या संरक्षण प्रदान करता है? उन्नीस, बाईस, इक्कीस, बीस। तो सबको पता होना चाहिए अपराधों का दोष सिद्धि संबंधी संरक्षण, मतलब आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट आंसर हो जाएगा डी। आर्टिकल 20 में तीन अधिकार दिए गए हैं सभी व्यक्तियों को अपराधों से के दोष सिद्धि संरक्षण के संबंध में। बहुत ही बढ़िया, सारे बच्चे।
किस व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता? अपराधों के दोष सिद्ध संबंधी संरक्षण अब मैं आपको नहीं बताऊंगी, हमको पता है। आर्टिकल 20 में आ, ये सारी बातें कही गई हैं, ये इंपॉर्टेंट है। भारत के किस अनुच्छेद में विधि के विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया? ये इंपॉर्टेंट है। विधि की सम्यक प्रक्रिया यानी विधि की उचित प्रक्रिया। मूल रूप में हमारे संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है, लेकिन वो कौन सा अनुच्छेद है जिस अनुच्छेद के चलते विधि की उचित प्रक्रिया को हमने अपनाया है? आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह, सोलह, इक्कीस, छब्बीस, ए बी सी डी। सारे होंगे अशरफ, पंचायती राज के भी होंगे बच्चे, हम क्रम से चल रहे हैं। जैसे देखो हमने संविधान हमने संविधान निर्माण के एमसीक्यू किए, राष्ट्रीय प्रतीकों के किए, उसके बाद प्रस्तावना के किए, आ, काफी सारे कर चुके हैं यार, शासन प्रणालियों के एमसीक्यू किए, अब फंडामेंटल राइट के कर रहे हैं। कल से हमारे डीपीएसपी के पीवाईक्यू शुरू हो जाएंगे। ये एमसीक्यू नहीं है, ये पीवाईक्यू है, है ना। एमसीक्यू मैं अलग से करवाऊंगी लक्ष्मीकांत वगैरह के। पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे, एक भी क्वेश्चन मेरा नहीं है इनमें, सारे अलग अलग परीक्षाओं में पूछे हुए क्वेश्चन है ये, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। मेनका गांधीवाद 1978 साफ तौर पे है ना, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, एक तो उनके पासपोर्ट को जो जब्त किया था उसे अवैध घोषित किया और ये कहा कि हम केवल विधि ही नहीं देखेंगे, विधि के सब्सटेंस को भी देख सकते हैं, यानी विधि की उचित प्रक्रिया की शुरुआत हो गई थी। आर्टिकल 21 के तहत विधि की उचित प्रक्रिया को हम देखते हैं। वेरी गुड। और एक एक दिन के डिस्कशन में मैंने विधि द्वारा स्थापित और विधि की उचित आप लोगों को दोनों के बीच में डिफरेंस भी बता दिया था, इसी क्लास की बात कर रही हूँ, है ना, अगर याद हो तो आप लोगों को। बंदी बनाए गए व्यक्ति को मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद के द्वारा प्राप्त है? अच्छा, पंद्रह, इक्कीस, सत्रह, बाईस। बंदी गिरफ्तारी के संरक्षण संबंधी अधिकार। मान लो कोई व्यक्ति बंदी बनाया गया है, गिरफ्तार है, तो उसे कुछ अधिकार है ना सामान्य अपराधों में कि भाई गिरफ्तारी का कारण जानने का अधिकार है, अपने वकील या विधि व्यवसायी से परामर्श करने का अधिकार है, और 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुति का अधिकार है, यात्रा के समय को छोड़कर, है ना। तो ध्यान रखिएगा, आंसर क्या हो जाएगा इसका? वेरी गुड। आर्टिकल 22 में गिरफ्तारी के संबंध में संरक्षण का अधिकार है। ये जो आर्टिकल 22 है ना, इसे एक बार देख लो, वैसे तो आप अलग से पढ़ोगे ही। आर्टिकल 22 के दो आधार होते हैं, एक तो होते हैं सामान्य अपराध, जैसे खून, हत्या, चोरी, डकैती, इस तरीके के जो सामान्य अपराध। एक होते हैं निरोधक जो कानून है, निरोधक जो कानून है, है ना, निवारक।
निवारक निरोधक जो कानून है, जैसे आतंकवादी हमले, जैसे अलग अलग हमारे निवारक निरोधक कानून है ना, टाडा पोटा, अलग अलग समय पे अलग अलग रहे, यूएपीए, तो इस तरीके के जो भी प्रावधान होंगे, मतलब जि, जिन भी लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा इन निवारक निरोधक कानूनों के तहत, उन लोगों को आर्टिकल 22 1 और 2 के ये जो तीन अधिकार है ना जो मैंने अभी बताए, ये नहीं मिलेंगे। ये अधिकार केवल सामान्य अपराधों में ही मिलते हैं। आर्टिकल 22 को अच्छे से पढ़ के जाना, किसी दिन आर्टिकल 22 से जब क्वेश्चन बनेगा, किसी दिन क्या बने हुए हैं सीडीएस वगैरह के जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगी तो एक बार सीधा सीधा पूछा गया था यही इसी एंगल से कि भाई निवारक निरोधक कानून वालों को भी आर्टिकल 22 के तहत सारे अधिकार मिलेंगे, तो गलत हो जाएगा, नहीं मिलेंगे। ये अधिकार केवल सामान्य अपराधों की कंडीशन में ही मिलते हैं, ठीक है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, सॉरी प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम, ये प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम मतलब वही निवारक निरोधक अधिनियम के अधीन एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है। बता दो, एक महीने के लिए, तीन महीने के लिए, छह महीने, नौ महीने। ये आर्टिकल 22 के बेसिकली तीन चार तीन से लेके जो आगे के प्रोविजन यानी जो निवारक जो प्रोविजन है उनसे संबंधित है। कितने समय के लिए एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है? बहुत ही बढ़िया देव, अंजलि, लक्की, बहुत ही बढ़िया बच्चे। बृजभूषण क्यों गलत हो रहा है? हो सकता है पिछला क्वेश्चन कर रहे होंगे। संजना, तरुण, पूजा, तनु, दिव्या, पीयूष, बहुत ही बढ़िया भाई। तीन महीने। देखो होता क्या है, पहली बात तो आर्टिकल 22 3 4 3 से लेके 7 तक निवारक निरोधक कानूनों के तहत जो व्यवस्थाएं हैं उनका प्रोविजन है। आर्टिकल 22 3 साफ तौर पे ये कहता है कि देखो भाई, यदि कोई व्यक्ति निवारक निरोधक कानून के तहत गिरफ्तार किया गया, शक की बिना पे गिरफ्तार किए जाते हैं ऐसे, तो ये व्यक्ति भविष्य में आतंकवादी हमला कर सकता है या सामूहिक कोई अपराध कर सकता है, तो शक के बिना पे गिरफ्तार कर लिया, तो ऐसे व्यक्ति को ज्यादा से ज्यादा जो हमारी सुरक्षा एजेंसियां हैं वो तीन महीने तक गिरफ्तार कर सकती हैं। ध्यान रखिए। अब क्या केवल तीन महीने तक ही गिरफ्तार हो सकता है? तो नहीं। अगर लगे कि ये व्यक्ति खूंखार टाइप का अपराधी है तो सलाहकार एक कमीशन बनेगा हाई कोर्ट के जज की अध्यक्षता में या उसकी योग्यता रखने वाले व्यक्ति की अध्यक्षता में। ये सलाहकार बोर्ड अगर ये रिकमेंडेशन दे देता है कि इसकी अवधि को तीन महीने से ज्यादा बढ़ाया जा सकता है, तो इस व्यक्ति को बिना बंदी बनाए आप मतलब ये जो हमारी सुरक्षा एजेंसी है ये तीन महीने से ज्यादा भी बंदी बना के रख सकती है, लेकिन तीन महीने से ज्यादा बंदी बनाना है तो इस सलाहकार बोर्ड की परमिशन जरूरी होती है। बिना परमिशन भी तीन महीने तक कोई व्यक्ति बंदी बन के रह सकता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। आर्टिकल बाईस को पढ़ लो एक बार, कहोगे तो मैं पढ़ा दूंगी, ठीक है। वैसे पढ़ाया हुआ होगा अमृतसर ने, देखना StudyIQ IAS Hindi पे पढ़ा होगा पक्का। निम्नलिखित में से किस एक प्रलेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है? बता दो कौन सी ऐसी रिट है जिसे व्यक्तिगत स्वतंत्रता का महानतम सबसे बड़ा रक्षक माना जाता है? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेक्षण प्रतिषेध। आंसर बता दो फटाफट, कौन सी वो रिट है जो सबसे बड़ी संरक्षक है? वेरी गुड अंजलि चौहान, बहुत बढ़िया। देव, जल्दी जल्दी आंसर करो भाई। अशरफ, प्रमोद, पीयूष, संजना, तनु, तरुण, अच्छा बच्चा, लक्की, वसीम, नईम, शैलेश, बहुत ही बढ़िया भाई। बंदी प्रत्यक्षीकरण ना पहली रिट है। बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब क्या होता है? सशरीर पेश करो, यानी जिस व्यक्ति को बंदी बनाया है उसे हमारे सामने पेश करो। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण व्यक्तिगत स्वतंत्रता की, भाई किसी व्यक्ति को किसी ये ये जो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट होती है ना, ये सार्वजनिक संदर्भ में भी जारी हो सकती है और निजी संदर्भ में भी। मान लो यदि किसी व्यक्ति ने किसी को का अपहरण कर लिया है तो भी कोर्ट इस रिट के तहत आदेश दे सकता है कि भाई हमारे सामने पेश किया जाए उस व्यक्ति को। तो ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सबसे बड़ी संरक्षक मानी जाती है। मूल अधिकारों के संबंध में निम्नलिखित निर्णयों का कलानुक्रम बता दो एक बार। ऑप्शंस आपको नहीं दिखेंगे इसके, लेकिन आपको पता होना चाहिए इस तरीके के क्वेश्चन, ध्यान रखना। UPSC मतलब सीडीएस, सीएपीएफ और पीसीएस वगैरह में पूछे गए हैं बार बार, आईएएस में भी मेरे ख्याल से एक दो बार आया होगा। बता दो, गोलकनाथ, केशवानंद, मिनर्वा मिल्स, गोपालन, एक ही गोपालनवाद। तो आंसर क्या हो जाएगी? आंसर हो जाएगी आंसर क्या हो जाएगा? गोपालनवाद कब का है? 1950 का है। उसके बाद गोलकनाथवाद का है, कब का है? उन्नीस सौ सड़सठ का है। इसी गोलकनाथवाद में कहा था ना कि राज्य फंडामेंटल राइट में कोई संशोधन नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता, ठीक है। केशवानंद भारतीवाद कब का है? 1973 का है। और मिनर्वा मिल्स कब का है? 1980 का है। देखो मैं कभी भी आप लोगों को ये एडवाइस नहीं करती कि जितने वाद आ रहे हैं सब रट लो, कुछ भी पूछ सकता है UPSC, ऐसा नहीं होता है। कुछ फेमस वाद होते हैं जिनको, लेकिन उनको हमें पक्का पता होना चाहिए क्या था उसमें क्या नहीं था, है ना। जब आप बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट पढ़ते हो तो ये सारे के सारे वाद आपको देखने को मिलते हैं। ये मैंने लिख दिए हैं। बंधुआ मजदूरी, ये तो बता बता ही दो, आ ही गया है तो। बंधुआ मजदूरी अधिनियम संसद ने पारित कब किया था? उन्नीस सौ इकहत्तर, छिहत्तर, सेवेंटी नाइन, एट्टी वन। तो ध्यान रखिएगा, आंसर आपको पता होना चाहिए। तो बंधुआ मजदूरी अधिनियम है हमारा उन्नीस सौ छिहत्तर। बंधुआ मजदूरी अधिनियम एक उन्मूलन अधिनियम, सॉरी यार, बंधुआ मजदूरी अधिनियम थोड़ी ना लाएंगे हम किसी व्यक्ति, हमारा संविधान किसी व्यक्ति को बंधुआ मजदूरी करने के लिए बाध्य थोड़ी ना करता है, है ना। आर्टिकल तेईस तो इसकी साफ साफ मनाही करता है, है ना, किसी भी व्यक्ति के दुर्व्यापार, बलात् श्रम, बेगार इत्यादि पे प्रतिबंध। तो आर्टिकल तेईस में बंधुआ मजदूरी के उन्मूलन की भी बात है, है ना। तो ये उन्नीस सौ छिहत्तर का है, ध्यान रखिए। जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निषिद्ध किया गया है। जो जोखिम भरे यानी जो खतरनाक उद्योग हैं उनमें बाल श्रम का उपयोग किसके तहत निषिद्ध किया गया है? भारत के संविधान द्वारा, दस दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा। तो ऐसे ऐसे में कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन आए कि भाई कोई एक बढ़िया सा संकल्प है, बढ़िया सा संकल्प है ये कि भाई जोखिम भरे उद्योगों में बच्चे काम नहीं करेंगे, तो ऐसा कोई भी जो प्रोविजन है वो किसके तहत संरक्षित हो रहा है? अंजलि एक बार ना रिफ्रेश कर लो बच्चे, क्योंकि मेरे सामने जो माइक ऑन है उसमें दिख रहा है। और hello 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 आनी चाहिए भाई, वॉइस तो आनी चाहिए, लेकिन अब मुझे एक बार बता देना सारे बच्चे, क्योंकि अगर ऐसा प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है तो फिर मैं चेक करवाऊंगी इसको, ऑप्शन नहीं है। देखो इस तरीके के क्वेश्चन में हमेशा आप सभी पे जाना, क्योंकि भारतीय संविधान द्वारा तो आपको पता ही है आर्टिकल चौबीस में साफ तौर पे बात है। सर्वोच्च न्यायालय का उन्नीस सौ छियानवे का एक निर्णय आया था एमसी मेहतावाद। इस एमसी मेहतावाद में जो बच्चों का जो शोषण हो रहा था, ये जो खतरनाक बच्चों में उद्योगों में बच्चे काम कर रहे थे, इसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट की ठीक ठाक गाइडलाइंस आई थी, ध्यान रखिएगा। और संयुक्त राष्ट्र का जो चार्टर है, है ना, तो संयुक्त राष्ट्र का चार्टर तो भाई बाल श्रम का विरोध करेगा ही, है ना, ध्यान रखिएगा। वॉइस आ रही है ना, कभी कभी होती है, ठीक है, क्लियर आ रही है ना, बहुत बढ़िया, वॉइस बिल्कुल क्लियर है, नो प्रॉब्लम, ठीक है। जिस जिसको मेरी वॉइस नहीं आ रही है सब अपने अपने मोबाइल फ़ोन्स को चेक करवा। ये बता दो भाई, ये भी आईएएस का क्वेश्चन है। अब रंजन डरना मत, ठीक है, कर दो, बहुत इजी क्वेश्चन है। भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार और कर्तव्यों के बीच में, राइट्स एंड ड्यूटीज के बीच में सही है? अधिकार कर्तव्यों के साथ जुड़े हुए हैं, अधिकार व्यक्तिगत है, समाज और कर्तव्यों से स्वतंत्र है, यानी अधिकार व्यक्तिगत हैं, समाज से भी स्वतंत्र हैं और कर्तव्यों से भी स्वतंत्र हैं। कुछ भी करो तब मेरी मर्जी, मैं चाहे ये करूं मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। नागरिकों के व्यक्ति के विकास, व्यक्तित्व के विकास के लिए अधिकार जरूरी है, कर्तव्य जरूरी नहीं है। राज्य के स्थायित्व के लिए कर्तव्य जरूरी है, अधिकार जरूरी नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? मैं थोड़ी साइड हो जाती हूँ।
देखो ये आईएएस का क्वेश्चन है। अच्छा ऑल, इसका ऑल कहाँ से हो जाएगा भाई? अच्छा आप पिछले क्वेश्चन में, मैं अपना माइक <laughs> अंजलि मैंने तो अपना माइक चेक ही किया ना, उसके बाद ही पूछा। आंसर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया। इस तरीके के क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, दिमाग और क्या पूछ लिया क्या पूछ लिया, हाँ फर्जी क्वेश्चन पूछा आईएएस ने। मतलब बहुत कंसेप्चुअल, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। अब पहले इसको छोड़ो, अधिकार व्यक्तिगत है, समाज और कर्तव्यों से स्वतंत्र है। अधिकार समाज से स्वतंत्र है क्या? आपके अधिकार संरक्षित रह सकते हैं यदि आप समाज के मूल्यों का दोहन करो तो। भाई आप गाली खुलेआम कहो आप कि भाई मेरी मर्जी, मैं तो गाली बकूंगा, मैं तो अश्लील भाषा का प्रयोग करूंगा सबके लिए, है तो ऐसे व्यक्ति के अधिकार कि ये तो मेरा अधिकार है, तो अधिकार सुरक्षित थोड़ी ना रहेगा, युक्तियुक्त प्रतिबंध लगेंगे ना जी। लोगों के व्यक्ति के विकास के लिए अधिकार जरूरी है, कर्तव्य जरूरी नहीं है। यदि यानी प्रत्येक व्यक्ति केवल अपने अधिकारों अधिकारों का राग गाने लगा, कर्तव्यों का महत्व नहीं समझा, तो क्या किसी के भी अधिकार सुरक्षित रह पाएंगे? भाई मेरे को अपनी छड़ी घुमाने का अधिकार तब तक है ना जब तक ये किसी दूसरे की नाक को ना टच करे। यदि मैं केवल अपने अधिकारों की बात करूंगी तो दूसरे के अधिकारों का उल्लंघन होगा इस क्रम में, तो किसी के भी अधिकार सुरक्षित नहीं रह पाएंगे। राज्य के स्थायित्व के लिए कर्तव्य जरूरी है, अधिकार जरूरी नहीं है। अधिकार तो राज्य के स्थायित्व का आधार है ना भाई। राज्य किससे मिला? राज्य राज्य के लोगों से मिलके बना, और जब तक लोगों का विकास नहीं होगा राज्य का विकास कैसे हो जाएगा? ध्यान रखिएगा, अधिकार और कर्तव्य आपस में जुड़े हुए हैं, सह संबंधित हैं। यदि मेरे कुछ अधिकार हैं तो मेरे कुछ कर्तव्य भी हैं। बात समझ में आई? तो दोनों के बीच में सह संबंध है, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? अधि ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे हैं। अधिकार वो विशेष अधिकार हैं जो राज्य के संविधान में समाविष्ट हैं और समाज और कर्तव्यों से स्वतंत्र हैं। अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। अधिकांश अधिकार अधिकांश लोगों के विरुद्ध कुछ नागरिकों के विशेष अधिकार हैं। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सही बात है। तो कुछ चीजें व्यवहार में लागू होंगी, धीरे धीरे लागू होंगी।
ठीक है भाई, एक तो ना अभी मैं एक, एक बार ये क्वेश्चन कर दूं फिर आती हूँ आप लोगों के पास। बटे हुए हो आप में से तीन चार बच्चे कह रहे हैं मैम अपना माइक ठीक करवाओ, माइक ठीक करवाओ, बाकी बच्चे कह रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है। ऐसा कैसे पॉसिबल? अगर मेरे साइड से सब कुछ सही है तो सबको आवाज सही आनी चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि मैं कुछ बच्चों के फोन में बिल्कुल सही बोल रही हूँ और कुछ बच्चों के फोन में सही नहीं बोल रही। तो एक बार तो कृपया करके इस बात को क्लियर कर देना ताकि मैं ठीक करवा दूँ। ठीक, ध्यान रखिएगा, आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं, हमारे दावे हैं, किसके विरुद्ध? राज्य के विरुद्ध। कि राज्य हमारे मौलिक अधिकारों में यदि छेड़छाड़ करता है, उनको कम करने का प्रयास करता है कानून के द्वारा, तो हमारे दावे हैं ये, हम जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट, हम या जा सकते हैं हाई कोर्ट। ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है ना बिल्कुल वॉइस? आपके साइड से प्रॉब्लम है, अच्छा ऐप के साइड से नहीं, ऐप के साइड से मैम वॉइस कभी कभी ठीक है, ब्रेक हो रही है, बिल्कुल क्लियर है, ऑल ओवर है, वॉइस क्लियर है। दिव्या बोल रहे हैं मैम रिकॉर्डेड क्लास देख लीजिएगा, मैटर सॉल्व, क्या सही सोल्यूशन। मेरा फ़ोन नया है, अच्छा ये आप भाई देखो ये लगा हुआ माइक नहीं दिख रहा आप लोगों को, ये ये लगा हुआ, और मैं हमेशा ऐसे ही लगाती हूँ और वो हमेशा आवाज़ सही ही आती है। मैम वॉइस कभी कभी ब्रेक, अच्छा ये बार बार अंजलि ही मैसेज कर, बिल्कुल क्लियर है, <laughs> क्लियर। मैं एक बार अपनी क्लास सुनूंगी उसके बाद निष्कर्ष पे पहुँच, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आंसर सी हो जाएगा। दो चार बस लास्ट क्वेश्चन बच गया। सेवा का अधिकार की अवधारणा कहाँ प्रारंभ हुई? जो ये सिटीजन चार्टर, हाँ सेवा का अधिकार, आप किसी ऑफिस में जाते हो आपको वहाँ पहले ही पता लग जाए कि हमारा वीज़ा इतने दिन में लग जाएगा, सॉरी हमारा पासपोर्ट इतने दिन में बन जाएगा, हमारा राशन कार्ड इतने दिन में बन जाएगा। तो बताओ इस सेवा के अधिकार की शुरुआत USA, Switzerland, Great Britain, China. इस तरीके से हमारे फंडामेंटल राइट्स जो अलग अलग पीसीएस की परीक्षाओं में और कुछ आईएएस की परीक्षा में पूछे गए थे हो गए हैं। अब हम डीपीएसपी शुरू कर देंगे कल की क्लास से, और आपको ये कंप्लीट पीडीएफ आज आपको अभी थोड़ी देर में मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। क्या अभी मैं उसकी डिटेल्स बता देती हूँ। तो आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड। तो पहली बार ये जो सिटीजन चार्टर की जो अवधारणा है ये ग्रेट ब्रिटेन यानी कहाँ, इंग्लैंड में देखने को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से फंडामेंटल राइट्स में हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ समझा है। और इस पूरे के पूरे पीडीएफ को आप क्या करना, एक बार खुद से करना। आपको पूरा पीडीएफ करने में मेरे ख्याल से 35-40 मिनट लगेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा मान लो, क्योंकि पूरा अगर आपने सारी क्लासेस की हैं तो आप आसानी से मार्क कर पाओगे।
ध्यान रखिएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगा इस टेलीग्राम चैनल Lalita Dahiya अकेडमी पे, आपको कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगा। और कल से हमारे डीपीएसपी शुरू हो जाएंगे। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे भी मुझसे जुड़ सकते हो। इसके साथ ही 23 अक्टूबर से नया बैच शुरू हो रहा है। यदि आप इस बैच से जुड़ना चाहते हो तो StudyIQ के ऐप या वेबसाइट पे जाना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां पे जाके आप एडमिशन ले सकते हो। और एडमिशन लेने से पहले कोड आपको सामने दिख रहा है L D live, L D L I V E, इस कोड का प्रयोग करोगे तो आप लोगों को ठीक ठाक ऑफर मिल जाएगा। पीछे दिख रहा होगा सिल्वर, गोल्ड या प्लेटिनम, आप किसी भी तरीके का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट एक बार अभी ना मैं इस क्रम से पीछा छूट जाए, जैसे तीनों एक क्रम से पढ़ रहे हैं, हमने प्रस्तावना पढ़ा, हमने फंडामेंटल राइट्स देखे, खत्म कर लिए। अब कल से हम डीपीएसपी देखेंगे, एक दो क्लास में डीपीएसपी हो जाएंगे, फंडामेंटल ड्यूटी देखेंगे, फंडामेंटल ड्यूटी के बाद फिर मैं कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के जितने भी क्वेश्चन पीसीएस वगैरह में आए हुए हैं ना, वो मैं करवा दूंगी। दिव्या क्या बोल रहे हो, Polity कीवर्ड्स का एक सेशन, ठीक है यार, अभी थोड़ी सी बिजी चल रही हूँ दिव्या, जब मैं फ्री होंगी तो ज़रूर इस पर विचार करूंगी। मैंने आपका टेलीग्राम पे मैसेज देखा था, मैं रिप्लाई नहीं कर पाई, सॉरी, लेकिन मैंने मैसेज देख लिया था आपका बच्चा, ठीक है। नहीं, यूट्यूब पर डेली क्लास होएगा भाई, डेली होएगा, डेली होएगा, ध्यान रखिएगा। Monday to Friday daily class चलेगी। जैसे कल इंटरनेट का कुछ इशू हो गया था, कोई तार वार यहाँ पे, हालांकि यहाँ इंटरनेट टचवुड बड़ा सही चल रहा है, मुझे अपेक्षा नहीं थी कि, क्योंकि छोटी जगह है ना, आगरा बड़ी जगह था, ललितपुर छोटी जगह है, तो मेरे को लग रहा था इंटरनेट का खतरा ना हो जाए, लेकिन इंटरनेट का ऐसा ही कोई इशू नहीं आता है यहाँ पे, कभी कभी इशू आता है, जैसे पिछले दो ढाई महीने में केवल दो बार इशू आया है, तो ये बहुत ज़्यादा नहीं है। आगरा में फ्रिक्वेंट इशू आता रहता था, वहाँ बंदरों का आतंक रहता था, ठीक है, तो इसलिए क्लास नहीं हो पाई थी, अदरवाइज मंडे टू फ्राइडे आपकी रेगुलर क्लास होगी, ठीक है। तो मिलेंगे कल सुबह दस बजे। टेलीग्राम चैनल भाई ये रहा, कहाँ रहा, ये रहा Lalita Dahiya academy Telegram channel, आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। मिलेंगे कल सुबह दस बजे। अगर क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, जितना ज़्यादा शेयर कर सको उतना शेयर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और एक कमेंट ज़रूर एक कमेंट ज़रूर देना, ठीक है। मिलेंगे कल सुबह दस। जय हिंद, जय भारत।